किक्यार की टीम की तरफ से आई पील के अंतीम ओभरों में जो है कि 5-6 लगा करके अपना नाम अंतराश्चे वगरा भी है देखिए आप देख सकते हैं इनी गलब्स को पहन करके पाले रिंकू सिंग को हैं तो इनके सिश्टर यहां पर है तो हम सबसे पहले आपका नाम जाना चाहेंगे इनके साधी को ले करके हैं पिता जी माता जी और भाभी जी और इनके सिश्टर यहां पर बैठ करके क्रिकेट देख रहे थे हम थोड़ा सा पापा जी तो सीटी बाजा रहे थे पिता जी इनका एक ज्वाब लगा थे जहांपर जाड़ों और पोच्छा करने का ता वो वहाँ पर पाया कि सारुखान जो है डारेक्ली उनसे फिर बाद में बात भी किये थे लाष्ट बार जो है कि जब रिंकू सिंग यहां कब अपने घर पर पता रहे थे हेलो नमस्कार इसमा हम लोग हैं अलीगड में ताला नगरी अलीगड और फिलाल जो है कि हम लोग आ चुके हैं रिंकू सिंग के घर पर जो के अभी हाल ही में किकेर की टीम की तरफ से IPL के अंतीम ओभरों में जो है कि 5-6 लगा करके अपना नाम अंतराश्चे तर पर अपन गलंते देहें सह सकता है कि इनके बड़े भाई हैं पुरह हैं और उत्रे हैं अन्हें ले तो इनके माम जो करती हैं और अगामी भविस में हो सकता है कि नेसलन टीम में भी उनका चैन हो जाए जिस हिसाब से इनका परफार्मेंश चल आए पहले उनका दवर फिर से यहां पर आये हैं और भाहर भी बहुत सारे लोगों का यहां पर मीडिया से ले करके तमाम अगल बगल के लोग हैं वो भी यहां पर इकटा हुए हैं तो इनकी सिश्टर हैं तो हम सबसे पहले आपका नाम जाना चाहेंगे मेरा नाम नेहा है नेहा जी है лыं जो कि रिंकव सिंग की सिश्टर हैं कैसा लग रहा था जब वो चख्के मार रहे उन्हें लग रहा था जब मैं देख रहे हैं तो उमीद नहीं थी कि about watch up क्रिंगे मुझे तो यही लग रहा था कि अब तो हार गई भी मलब जब खेल रहे थे तो उनके भी मन में कहीं ने कहीं यह था कि कैसे बनेंगे आठ बॉल में 40 रंच चाहिए थे जब उन्होंने उसके बाद उसके बाद आपकी वरतालाप होई उनसे फिर रात को इती वीडियो कॉल पर बात हुई तो उन्होंने क्या कहा है मैंने बोला था आपने तो बहुत अच्छा किया तो मुझे तो विलीव नहीं हो रहा तो पर एस इस बात करते रहें पृर मैंने बोला त्सक ठोल यह हो थोड़ी सी नीसदुट्ब करती थी चलिखे जैसा कि इन्होंने बताया कि इसकोर को जब शेच किया जाता है तो अलग कि अलग तके का एक प्रेसर होता है और नार्मली तॉर पर ऐसे सिंसे क्ला अबभाना हो सब लोग और मेरे लिए गिफ्ट भी आते हैं जब भी गिफ्ट लाते हैं जैसा कि आप लोग का भी घर अगल बगल जो की पास में दूसरा भी बन चुका है तो अभी भी जो है कि आप लोग यहीं पर क्यों रहते हैं मम्मी पापा यहीं रहते हैं मैं भी आ जाती हूं मलब सब लोग आ जाते हैं वहां चले जाते हैं मम्मी पापा इसलिए रहते हैं बापा का मन नहीं लगता है क्योंकि 30-30 सालों से पापा यहीं रहते हैं तो बापा का यहीं मन लगता है अपको बता दे कि 1985 से जबसे उनों ने यहाँ पर डूटी ज्वां की है सामने ही यहाँ पर गुदाम है तो यहां से रहने में उनकी काम को असानी मिलती है और आज पूरी तरह से बैस्ट है वेस्ट उनका कारक्र में जो तमाम लोग लेने के लिए यहां पर पहुच रहे हैं और सब्सक्राइब लोग दूर के लोग है वोग हैं और और काफी दूर-दूर से भी लोग और आगामी भावी समय जो एकी नेशनल टीप में खेलने के बाद जो एक आगामी भावी समय उनकी साधी भी होगी थोड़ा सा हम दिखाना चाहेंगे जहां पर जो आप जब 10 तारीक का जो मैच 9 तारीक में हो रहा था आप लोग कहां पर यह मैच देख रहे थे जो है तो उसमें जो कैसा लग रहा था जो है बहुत अच्छा लग रहा था जब भावी जी भी है यहां पर रहें तो उनसे भी थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं अपने देवर को ले करके भावी जी सबसे पहले आपके ना सुना मताईएगा जी आरती भावी हैं देखे रिंकू स पॉइसे की भावी हैं और सबसे बड़ी भावी हैं तो जब आप भी आप मैच देख रही थी तो उसमें कैसा आपका फीलिंग आ रहा था तो बहुत अच्छी फिलिंग आ रहे थे पापा जी तो सीट आ जा रहे थे जाते ऑपाजी जब चक्के इनके लिए नहीं बाकी कि पूर प्लेएर और मुश्मूराइब क्रिकेटि और सबसे अपने पापा przypad जी आपके बच्छे पांस थे इसांडी वह नहीं वह बह्ता हैं लिए के इसमें लिथा ऊहरा यहां पर पहुंचे तो उन्होंने पहुंचे के नहीं पहुंचे के मिलेगी तो उन्होंने फिर मना कर दिया पापा जी ने बोला कोई बात नहीं है चलिए एक नौकरी को छोड़ करके फिर से यहां पर फिर से क्रिकेट में लौटे और अंतराश्टिक ख्याती इसमें प्राप्त कर चुके हैं और आप भी तमाम जोए किसमें आई पील के मैच देख रहे होंगे और बीच में वो चोटिल भी हो गये थे पिछले सीजन में उनक इनको रख लें इसे तो हमें कोई इसू निए वह रख लेंगे तो ज्यादा पसंद करते हैं जो शारुखान सरकी टीम है वह बहुत पशंद करते हैं सारी लोग ऐसा भी सुनने में आया कि सारुखान जो है डायरेक्ट ले उनसे फिर बात में जो है बात भी किये थे तो कि जब रिंकू सिंग यहां कब अपने घर पर पता रहे थे हैं हो गया उने एक महिना जैसे कैम था ना अभी जैसे आइपिल शुरूए उससे पहले कैम था तो जब भी फिर वह वहां चली गई चली जो आपकी बात जो है लाश्ट बार कब हुई थी इनसे मेरी नौतारी को को भी बात हुई थी रात को तो काफी खुषते बोल देते भापी कैसा लगा हूं मैंने का बहुत अच्छा लगा भी है जिस समय का में इंते जार था वह आपने पूरा किया है कि हाँ भाबी देखो मैंने का करते हैं भगवान से आप भी करो आप खेलो हम दूआ करते हैं औ जब पापा जी ने जब के लिए बोल दिया तो भी आभी शादी के लिए इंडिया खेलने उसके बाद में ही शादी करोगा मैंने का चलो अच्छी बात है भगवान आपकी जल्दी सुनें चलिए जब आपके साधी होकर आए थी तो वो कितने उमर के थे इस समय तेरा साल के सब्सक्राइब करें जैसा कहा जाता है कि जब आपके आने के बाद भी क्या पिता जी उनको जोड़ी आपके आने के बाद भी पीटे ने क्याने के बाद भी नहीं थोड़ा मतलब जासे मेरे आने से पहले ही पापा जी मतलब जो मारा पीटा होगा तो उसका मुझी तो खैन नहीं पता है लेकि हाँ डारते थे कहिए मत करो मत करो और सारी लोग बहुते हैं कि आपके बच्चे सारी मैच खेलते हैं ऐसा करिएने वालों का काम है करना बाकी कर के दिखाना तो अब रिंकुभी ने अपना करके जो काम है वो करके दिखा दिया है जो कि अगल भगल जो लोग कहते थे कि अजय की करियर में का कजो तो बागी देखें इनकी भावी चीती और जो भी जीवनी से रिलेटेड चीजें थी उनको यहां पर सेर करने का प्रयास किया तो बहुत बहुत